अगर चना से कुछ टेस्टी बनाना है तो सबसे पहला ऑप्शन मेरे लिए यही रहता है। इसे बनाना भी इतना मुश्किल नहीं है और इसका टेस्ट तो आप भी जानते हो कितना ज़्यादा अच्छा होता है। फिर कुकर में एक कप चना के साथ डाल दिया है एक कप पानी और थोड़ा सा नमक। फिर तीन से चार सीटी आने का इंतज़ार करेंगे और उसके बाद मैंने ले लिया लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, काला नमक और चाट मसाला। चाट मसाला अगर नहीं है तो अमचूर पाउडर का यूज़ कर सकते हो। फिर चार सीटी के बाद कुकर ठंडा करके हम इसे निकाल लेंगे। और उसके बाद मैंने एक पैन में ले लिया है एक बड़ा चम्मच तेल, एक चौथाई चम्मच जीरा और साथ में बहुत थोड़ा सा हींग भी डाल देंगे। और जो चना उबाल था ना, मैंने उसे भी डाल दिया है। और साथ में जो मसाले निकालते हैं वो भी डाल दिया है। और आखिर में टेस्ट के हिसाब से नमक डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। पर अभी काम खत्म नहीं हुआ है। इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल कर ठंडा कर लेंगे और साथ में डाल देंगे प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, हरी धनिया और थोड़ा सा नींबू का रस। अब बस इतनी चीज़ों को मिक्स करके निकाल लेंगे और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।